Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग देखेंगे BALRAMPUR CHINI MILLS के बारे में। पहले देख लेते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और डिसाइड करते हैं कि अभी इन लेवल्स पे हम लोग को बाइंग करनी चाहिए कि नहीं, और अगर बाइंग करनी है तो आगे पॉसिबल टारगेट्स क्या हो सकते हैं। तो इधर भी ठीक ठाक देखेंगे कंपनी दोबारा परफॉर्म करने लगी है। तो इसका देखो मेन रीजन पहले तो ये है कि कंपनी एक मतलब यहाँ पे डिसेंट यहाँ पे मतलब एक्सपोर्ट इन लोगों को अलाउ कर दिया गया है 1 मिलियन टन का। तो यहाँ पे थोड़ा सा वो एक्सपेंशन मिला है, जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे उतना ज़्यादा पैसा आएगा। फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे देखो, अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट पर्पज से सोचना चाहें, देखना चाहें, उस र-, उस व्यू से देखें तो यहाँ पे भी स्टोरी फिलहाल ये चल रही है कि पहले जो शुगर कंपनीज थी वो थोड़ा सा कमोडिटाइज बिजनेस था और वहाँ पे गवर्नमेंट की भी काफ़ी ज़्यादा चलती थी। मतलब गवर्नमेंट को जब लगता था कि ये बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं तो उल्टा इन्हीं से पैसा ले लेते थे। तो एक तरह से देखा जाए तो मतलब सिर्फ उतना ही पैसा छोड़ा जाता था इनके पास जितने में ये सिर्फ जिंदा रह सकें। मतलब एक तरह से लाइफ लाइन दी जाती थी कि इस पे सिर्फ तुम जिंदा रहो। अभी फिलहाल देखेंगे तो एथेनॉल ब्लेंडिंग वाला फिर काम सामने आया। एथेनॉल ब्लेंडिंग का देखा जाए तो उसका अभी भी मार्केट काफ़ी ज़्यादा बाकी है। तो शुगर के अल्टीमेटली जो शुगर केन से प्रोडक्ट बनते थे वो दो हो गए। अब एक हो गया आपका शुगर, दूसरा हो गया एथेनॉल जो कि फ्यूल में मिक्सिंग का काम आता है। तो फिलहाल अभी देखा जाए तो कंपनी के पास दो ऑप्शन आ गए और ये एक तरह से देखा जाए तो गवर्नमेंट अब फिलहाल अभी देखा जाए तो इनको थोड़ा सा रिलीफ भी दे रही है, छोड़ दिया है जितना, और इसके साथ साथ अभी एक्सपोर्ट वाला तो अभी बता ही चुके हैं, बात कर ही चुके हैं। तो यहाँ पे इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे कि इंडस्ट्री आप लोग को इंप्रूविंग इंडस्ट्री मिलेगी, तो यहाँ पे आप लोग को इस, इस रीजन से आप लोग अगर बाय करना चाहते हो तो इन फ्यूचर आपको डिसेंट रिटर्न इसके अंदर मिल सकता है। और साथ ही साथ देखेंगे तो यहाँ पे होता क्या है कि मान लेते हैं कि आप शुगर के, शुगर बनाने में, मैन्युफैक्चर करने में इनको मार्जिन कम मिल रही है, तो क्या करेंगे, एथेनॉल में ज़्यादा अपनी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ा देंगे, उधर से ज़्यादा पैसा आ रहा है क्योंकि, तो ऐसे ही अपने आप को शिफ्ट करके एक तरह से कह सकते हैं कि जो सिक्लिकलिटी थी इस सेक्टर के अंदर वो अब खत्म हो गई है। तो कंपनी यहाँ पे मतलब जो कह सकते हैं कि जो 6 महीने कमाती थी, जो 6 महीने फिर उसके अगले 6 महीने नहीं कमा पाती थी, तो वो चीज़ जो थी वो अब नहीं रहेगी फिलहाल अभी कंपनी में। तो इस एक्सपेक्टेशन के साथ अगर आप लोग बाय करते हो, इस स्टोरी के साथ अगर आप लोग बाय करते हो लॉन्ग टर्म के लिए, फिर बढ़िया है इसके अंदर। थोड़ा बहुत अगर हम डिस्क्लोजर पर्पस के लिए बताएं तो एक छोटा सा पोर्टफोलियो का पोर्शन मेरा शुगर इंडस्ट्रीज में है। अब स्टॉक की पीई देखी जाए तो 29 पीई है, बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है, थोड़ा सा ऊपर से गिरा भी है कंपनी, ऑल्दो जो गिरने का रीज़न था वो कंप्लीटली विजिबल था, कंपनी की अर्निंग्स एक्सपेक्टेशन से थोड़ी सी कम थी, तो वो रीजंस की वजह से थोड़ा सा कंपनी गिरी भी थी। देखो कंपनी बहुत ज़्यादा अभी मतलब सेल्स ग्रोथ ऐसी पंद्रह सोलह परसेंट, पंद्रह सोलह परसेंट तो आपको नहीं मिलेगी, उसके लिए आप लोग को बैठना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा। अच्छा, एथेनॉल की अगर हम लोग बात करें ब्लेंडिंग की, तो जो टारगेट था वो ऑलरेडी अचीव हो चुका है, उसके बाद नेक्स्ट टारगेट जो है अपडेट करके और बढ़ाया गया है, तो वहाँ पे अभी भी देखा जाए तो स्कोप है फिलहाल।
अब सेल्स ग्रोथ देखी जाए वो तो नेगेटिव है, प्रॉफिट ग्रोथ सॉरी नेगेटिव कह रहे हैं, फ्लैट है, प्रॉफिट ग्रोथ फिलहाल नेगेटिव है, नेट प्रॉफिट मार्जिन फिलहाल अभी देखी जाए तो वो भी ठीक ठाक है। कंपनी डिविडेंड ठीक पे कर रही डिविडेंड ठीक पे कर रही है। डेट और रिजर्व्स की बात की जाए तो वो भी ठीक ठाक है। प्रॉफिट एंड लॉस की बात की जाए तो सेल्स आपको यहाँ पे फ्लैट देखने को मिलेगी। मार्जिन देखा जाए तो फिलहाल अभी थोड़ा बहुत कम हुआ है। तो जब इकोनॉमिक सिचुएशंस अच्छी नहीं होती है और आपका रॉ मटेरियल शुगर केन जैसा है तो वहाँ पे तो देखो मार्जिन ऊपर नीचे होगी और इसी के लिए यहाँ पे आप लोग को नेट प्रॉफिट भी थोड़ा डाउन साइड जाते हुए मिल रहा है। तो मतलब कह सकते हो कि ग्लोबल सेंटिमेंट्स इतने अच्छे नहीं थे और परफॉर्मेंस सारे कंपनीज की इतनी अच्छी नहीं थी, तो इन रीजन से भी कंपनी का प्राइस गिरा था। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे एक परसेंट से बढ़ी है, जो कि अच्छी बात है। एफ आई की होल्डिंग कम हुई है, डी आई की होल्डिंग उनके कॉन्ट्ररी में बढ़ी है, पब्लिक की होल्डिंग समवॉट सेम ही है। और चलते हैं चार्ट्स पे, और चार्ट्स पे चलने से पहले, इसके इस पर बात करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो के एंड तक अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी जरूर दे देना। तो चार्ट्स पे देखा जाए तो चार्ट पे देखो एक चीज़ आप लोगों को हम बताए थे फिबोनाची के बारे में। फिबोनाची अगर देखो यहाँ से इसके बॉटम तक इसको कनेक्ट करो और 0.382 वाला लेवल अगर क्लियर कर रहा है तो इसके मतलब आप लोग समझ सकते हो कि एक ट्रेंड रिवर्सल आप लोग यहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हो। तुरंत ही ऊपर नहीं आता है, एक दो बार हो सकता है रिजेक्शन ले, लेकिन यहाँ पे आप लोग को डेफिनेटली एक बेस बनता, बेस बनने का फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे आप लोग को कंप्लीट हो चुका है। तो अगर यहाँ पे इसके ऊपर breakout मिलता है, अगर आप लोग बाय करते हो तो यहाँ से फेलियर के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो सिंपल अभी आप लोगों को चार सौ चार रुपये का अगर ऊपर मिलता है तो यहाँ पे पाँच सौ बीस रुपये का टारगेट लेके आप लोग डेफिनेटली बाय कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों का टारगेट जो होगा परसेंटेज वाइज वो मिलेगा आप लोग को समवॉट अराउंड थर्टी परसेंट। और स्टॉप लॉस की अगर बात करो तो स्टॉप लॉस आप लोग को कैसे लेना है वो भी हम बता देते हैं। अभी यहाँ पे देखो तो एक रेड कैंडल बनी हुई है, थोड़ा सा मान लेते हैं कि दो तीन दिन और नीचे आता है, फिर उसके बाद हम लोग को यहाँ से रिवर्सल मिल जाता है। तो सिंपल आप लोग को करना क्या है, यहाँ पे आप लोग को जहाँ से रिवर्सल मिल रहा है मतलब breakout से एक स्विंग पहले आप लोग को यहाँ पे लगा देना है स्टॉप लॉस। सिंपल मान लेते हैं कि पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस मिला है, फिर यहाँ से स्टॉप लॉस लगाने के बाद सिंपल वेट करना है, टारगेट हिट करने दो, बीच में मत निकाला करो। बीच में निकालने तभी जब जैसे कि यहाँ मान लेते हैं कि यहाँ पे एक फिलहाल थोड़ा सा छोटा सा एक रेजिस्टेंस है, अगर यहाँ पहुंच जाता है, यहाँ रिजेक्शन ले रहा है, फिर आपको मन कर रहा है कि यहाँ से हम प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, हमें लगता है कि ऊपर नहीं जा पाएगा, तो उस केस के अंदर आप यहाँ से प्रॉफिट बुक कर सकते हो। फिर दूसरा स्टॉक ढूंढ लेना, या हो सकता है इन लेवल तक पहुंचते पहुंचते आप लोगों को कहीं और पोटेंशियल देखने लगे किसी स्टॉक में, फिर वहां से शिफ्ट कर लेना। या तो एक चीज़ है, एक चीज़ अपने मन में डाल दो, या तो टारगेट या तो स्टॉप लॉस, बीच में कहीं कभी भी नहीं निकालना जब तक आप लोग को एकदम ही नेगेटिव सिग्नल ना मिल जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर अगर ट्रेड लेने के बाद थोड़ा आप लोगों के साथ दिमाग के साथ स्टॉक गेम खेलता है और आप लोग को बार बार लगेगा कि अब नेगेटिव हो रहा है, अब गिरेगा, लेकिन अल्टीमेटली थोड़ा सा अगर टाइम दोगे तो डेफिनेटली अपने टारगेट के आसपास ही मिलेगा वो आपको। इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाली नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.